अगले खबर रायपूर से जहां 36 गर नरायनपूर के कडेनार आईटी बीपी कैम्प में एक जवान नियंधादुन फाइरिंग कर 6 जवानों की हत्या कर दी इस फाइरिंग में दो अन्य जवान भी घायल हो गए घटना की जानकारी लगते ही बटालियन सहे शासन प्रशासन म कहना है कि आपसी विवात के बाद एक जवान नियंधादुन फाइरिंग की जिसकी चपेट में कई जवान आ गए उनमें से 6 की मोके पर ही मोत हो गई वहीं दो जवान गंभी रूप से घायल हो गए है जिनने इलाज के लिए अस्पताल ले जाय गया है नरायनपूर स्पी म इफ़ान हो गए हैं बताय जवान आई टी बीपी पंतालिस बटालियन के हैं यह भी बताय जा रहा है कि जवान ने अपने साथियों के उपर अंदा दुन फाइरिंग की उसकी भी मोत हो गई है उनमें कॉंस्टेबल मुसुदल रहमान निवासी नादिया पश्रिम बंगाल इस जवान पर फाइरिंग का आरोप है कि आरोप लगाय जा रहे हैं हैं एट कॉंस्टेबल महिंदर सिंग निवासी संधियार बिलासपूर हिमाचल परदेश कॉंस्टेबल सुर्जीत सरकार निवासी नौर्थ श्रीरामपूर बद्धावान पश्चिम बंगाल हैट पर रूप महतो निवासी खुक्रामपूरा पुर्लिया बश्रीम बंगाल कॉंस्टेबल बिजेश एसी निवास एरावतूर कोजी कोड केरला है दो जवान हैल हो गए जिनके पहचान कॉंस्टेबल उलास एस्बी निवासी पुलीमठ तिरू वंद्रापूरम केरला कॉंस् तून निवासी नयाबास नागोर राजस्थान के रूप में हुई है नारेनपुर जिलके कडेना राइटी बीव कैंप में एक जवान अपना बाकी साथियों को पर गोई चला लिया खुल मिलाकर इस संपोर्ने जो गतना क्रम में चेह कर मृतिव और दोग है जेबीनी बैं अपर्फेक्ट वेन्यू फर वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना एंड जोती गादन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्राइब ऐसे ही लेडेस को बरेपाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब, शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद